जय सिया राम दोस्तों तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि 24 मार्च 2024 को नौ बड़े शुभ योगों में जलने वाली है होली। तो वो शुभ योग कौन कौन से हैं और इस दिन पर आपको क्या चीज़ें दान नहीं करना चाहिए और माता लक्ष्मी को आप किस प्रकार से प्रसन्न कर सकते हैं होलिका दहन वाले दिन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस बार होलिका दहन के वक्त ग्रह नक्षत्र बेहद ही खास रहने वाले हैं, जिससे नौ बड़े शुभ योग बनने वाले हैं। तो एस्ट्रोलॉजी के अनुसार ऐसे शुभ योग 700 साल बाद बन रहे हैं। तो आइए जानते हैं। होलिका दहन के वक्त सर्वार्थ सिद्धि योग, लक्ष्मी योग, पर्वत, केदार, वरिष्ठ, अमला, उभयचरी, सरल और शश महापुरुष योग बन रहे हैं। इन योगों में होली जलने से परेशानियाँ और रोग दूर होंगे। ये शुभ योग समृद्धि और सफलतादायक भी रहने वाले हैं। तो सर्वार्थ सिद्धि योग में अगर होलिका जलाई जाती है तो इस योग के प्रभाव से हर काम में सफलता और फायदा ही फायदा मिलता है। लक्ष्मी योग, इस योग से धन लाभ होता है। पर्वत योग, ये योग भाग्यशाली बनाता है। इसका विशेष फायदा राजनीति से जुड़े लोगों को होता है। तीसरा आता है यहाँ पर केदार योग, ये योग यश, वैभव और राजसत्ता देने वाला माना जाता है। वरिष्ठ योग, इस योग से किस्मत का साथ सफलता और प्रसिद्धि मिलती है। अमला योग, ये योग भौतिक सुख और पद प्रतिष्ठा प्रदान करने वाला माना जाता है। उभयचरी योग, इस योग के प्रभाव से आर्थिक समृद्धि और किस्मत का साथ आपको मिलने लगता है। सरल योग, ये योग दुश्मनों पर जीत दिलाने वाला होता है। इससे पराक्रम बढ़ता है तथा शत्रुओं का नाश होता है। शश महापुरुष योग, इस योग के प्रभाव से उम्र बढ़ती है, नौकरी और बिजनेस में आपको तरक्की प्राप्त होती है। होलिका दहन बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक कहते हैं। होलिका दहन की अग्नि भी भविष्य के बारे में काफी कुछ जानकारियां हमको देती है। तो ज्योतिष शास्त्र में होलिका दहन के धुएं से भी आप शुभ और अशुभ का विचार कर सकते हैं। होलिका दहन के समय यदि होलिका से उठने वाला धुआं अथवा होली की अग्नि की लपटें पूर्व दिशा की ओर जाएं, यानी कि होली पर पूर्व दिशा की ओर हवा चले, तो संहिता ग्रंथों के अनुसार यह समझना चाहिए कि राजा एवं प्रजा दोनों के लिए उस वर्ष की होली सुखमय रहेगी, यानी कि पूरे राज्य में सुख संपन्नता का वास होगा। होलिका दहन के समय यदि होलिका से उठने वाला धुआं दक्षिण दिशा की ओर जाने लगे, यानी होली पर दक्षिण दिशा की ओर होलिका दहन के समय हवा चल रही हो, तो इस शकुन संकेत से विद्वान ज्योतिषाचार्य द्वारा यह अभिप्राय निकाला जाता है कि ऐसी परिस्थिति में राज्य की सत्ता भंग और दुर्भिक्ष की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। होलिका दहन के समय यदि होलिका से उठने वाला धुआं एवं अग्नि की लपटें पश्चिम दिशा की ओर जाने लगे तो होलिका दहन के समय पश्चिम दिशा की ओर हवा चले तो इसे अच्छा माना जाता है। इसके कारण आम जनमानस में सौहार्द की भावना विकसित होती है, साथ ही देश की आर्थिक व्यवस्था भी मजबूत होती है। होलिका दहन के समय यदि होलिका से उठने वाला धुआं उत्तर दिशा की ओर जाने लगे, यानी कि होली पर उत्तर दिशा की ओर होलिका दहन के समय हवा चल रही हो, तो इस शकुन संकेत से जो है ये अभिप्राय निकाला जाता है कि ऐसी परिस्थिति में फसल की पैदावार अच्छी होती है और धान्य की वृद्धि होती है। होलिका दहन के समय होलिका की अग्नि अथवा होलिका का धुआं यदि पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण दिशा की ओर ना जाकर आकाश की तरफ सीधा जाए तो यह संकेत उस देश के राजा को शोक अर्थात सत्ता परिवर्तन का प्रबल योग बनाता है। तुलसीदास जी महाराज ने फाल्गुन मास की पूर्णिमा को अन्य महीनों की पूर्णिमा से सबसे अधिक श्रेष्ठ बतलाया है और वो कहते हैं कि त्रिबुद्ध सूल होलिये जरे खेलिए अब फागु, अर्थात इस आनंदमय होली की फाल्गुनी पूर्णिमा के दिन दैहिक, दैविक, भौतिक इन तीनों तापों की होली जलाकर भगवान के साथ प्रेम की खूब फाल्गुनी होली खेलनी चाहिए। मान्यताओं के अनुसार होलिका दहन के बाद जब होली की भस्म ठंडी हो जाती है तो उस होली भस्म को मस्तक पर तिलक लगाने से वर्ष भर की व्याधि आदि व्याधियों से बचाव होता है। दोस्तों, माता लक्ष्मी दीपावली पर ही नहीं होली पर भी धन बरसाती हैं। दरअसल होली की रात पूर्णिमा की रात होने की वजह से माता लक्ष्मी की पूजा का विशेष महत्व होली पर भी होता है। इस वक्त महालक्ष्मी प्रसन्न मुद्रा में होती हैं और भक्तों की सभी इच्छाएं पूर्ण करती हैं। होली की रात माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए कुछ विशेष उपाय करने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। पहला उपाय, माता लक्ष्मी को खीर सबसे ज़्यादा प्रिय है। होली की रात माता लक्ष्मी को केसर, दूध और मखाने की बनी हुई खीर का भोग लगाएं। इस उपाय को करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होकर आपको सुखी और संपन्न रहने का आशीर्वाद देती हैं। इस खीर का भोग लगाने के बाद आधी खीर किसी ज़रूरतमंद कन्या को दान कर दें और बाकी आधी खीर पूरे परिवार सहित आप प्रसाद रूप में खाएं। परिवार के सभी लोगों को पूरे साल तरक्की होगी। दूसरा उपाय, माता लक्ष्मी का प्रिय फल होता है श्रीफल, यानी कि नारियल। एक नारियल लें और उसे ऊपर से फोड़कर उसमें मिश्री भर दें और फिर उसे होली की अग्नि में चढ़ा दें। इस उपाय को करने से आपकी आर्थिक तंगी दूर हो जाती है। नारियल चढ़ाने के बाद आपको होली के जो है ग्यारह बार परिक्रमा भी ज़रूर से करनी है। होली पर पान के पत्ते का उपाय करना भी बहुत अच्छा माना जाता है। होलिका दहन के बाद पान के सात पत्ते ले लें और हर पत्ते पर एक इलायची रख लें और हर पत्ते पर एक जोड़ा लौंग भी रख लें। होली जलते वक्त उसकी परिक्रमा करें। हर बार परिक्रमा करने के बाद एक पान का पत्ता जो है होली की अग्नि में चढ़ा दें। ऐसा सात बार करें। धन प्राप्ति के लिए होली पर यह उपाय करना बहुत ही कारगर माना जाता है। होली पर होलिका दहन करने के बाद जब घर लौटें तो घर के मुख्य द्वार के दोनों ओर दीपक जरूर जलाएं। इस उपाय को करने से माता लक्ष्मी आपके घर की ओर आकर्षित होती हैं और आपको सुखी संपन्न बनाती हैं। इस उपाय को करने से आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है और परिवार में खुशियां बढ़ती हैं। आखिरी उपाय, गोमती चक्र माता लक्ष्मी को सबसे ज्यादा प्रिय होता है। होली की रात में 21 गोमती चक्र लेकर किसी शिव मंदिर में जाएं और चुपके से शिवलिंग के पास ये गोमती चक्र रखकर आ जाएं। इस उपाय को करने से माता लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहती है और आपके घर में सुख समृद्धि का वास होता है। होली की रात को किसी गरीब को भोजन अवश्य कराना चाहिए। आपके इन नेक कार्यों को देखकर माता लक्ष्मी आप पर कृपा बरसाती हैं और आपके कारोबार में तरक्की भी होती है। होली पर आपको भूल से भी इन चीज़ों का दान नहीं करना चाहिए। होलिका दहन के दिन गलती से भी सफ़ेद चीज़ों का दान करने से बचना चाहिए। कहते हैं कि ऐसा करने से शुक्र ग्रह नाराज़ हो जाते हैं।
यही नहीं, इस दिन सफ़ेद चीज़ों का दान करने से चंद्र दोष भी लगता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार होलिका दहन के दिन पैसों का दान बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आर्थिक स्थिति पर बुरा असर पड़ता है। होली और होलिका दहन के दिन सुहागिन स्त्रियों को सुहाग से जुड़े सामान जैसे सिंदूर, आलता, बिंदी, चूड़ी आदि जैसी चीज़ों का दान नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से सुहागन पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। होलिका दहन और धुलंडी दोनों दिन वस्त्र दान करने से व्यक्ति के जीवन में परेशानियां आने लग जाती हैं, साथ ही आर्थिक संकटों का सामना भी करना पड़ सकता है। तो इसलिए आपको कपड़ों का दान भी नहीं करना चाहिए। रंग वाली होली के दिन भूलकर भी लोहे या स्टील के बर्तनों का दान भी नहीं करना चाहिए। ऐसा करना आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। होली और होलिका दहन के दिनों में लोहे और स्टील जैसी धातुओं से बनी वस्तुओं का दान ना करें। साथ ही इन धातुओं का सामान होली पर किसी अन्य व्यक्ति से लेने से भी बचें। होली पर इन चीज़ों का दान करना आर्थिक रूप से नुकसानदायक होता है। होलिका दहन और होली वाले दिन सरसों के तेल का भी दान आपको नहीं करना चाहिए। इन दिनों में सरसों का तेल का दान करने से शनिदेव नाराज हो जाते हैं। तो आपको ये सभी चीज़ें दान करने से हमेशा बचना चाहिए होलिका के दिन और होलिका दहन वाले दिन। तो ये थी मेरी छोटी सी जानकारी लक्ष्मी माता को प्रसन्न करने के बारे में और जो होली की धुआं होता है उससे क्या-क्या प्रभाव पड़ सकता है उसके बारे में। आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसे लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। तो अभी मैं लेती हूँ आपसे विदा। जय सिया राम।